होली 2024 सौ साल बाद होली पर चंद्र ग्रहण का साया, धन लाभ के लिए करें ये पांच अचूक उपाय। इस वर्ष होली पर बहुत ही विशेष योग बना हुआ है, जिसके कारण होली का महत्व काफी है।
इस
ज्योतिष शास्त्र के अनुसार 100 साल बाद 25 मार्च 2024 को चंद्र ग्रहण का योग बन रहा है। हिंदू धर्म में होली के त्योहार का विशेष महत्व है। वैदिक पंचांग के अनुसार फाल्गुन माह के शुक्ल पक्ष की पूर्णिमा तिथि पर होलिका दहन की जाती है, फिर अगले दिन रंगों वाली होली खेली जाती है। इस वर्ष होली पर बहुत ही विशेष योग बना हुआ है, जिसके कारण होली का महत्व काफी है। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार 100 साल बाद 25 मार्च 2024 को चंद्र ग्रहण का योग बन रहा है। इस बार 24 मार्च को होलिका दहन, फिर 25 मार्च को रंगों वाली होली खेली जाएगी। 25 मार्च को पड़ने वाला चंद्र ग्रहण यह साल का पहला चंद्र ग्रहण होगा। इस चंद्र ग्रहण को भारत में नहीं दिख सकेगा, जिस कारण से इसका सूतक काल मान्य नहीं होगा। यह चंद्र ग्रहण सुबह साढ़े दस बजे से शुरू होगा और दोपहर तीन बज के दो मिनट तक रहेगा। यह चंद्र ग्रहण उत्तर और पूर्व एशिया, यूरोप, ऑस्ट्रेलिया, अफ्रीका, उत्तरी अमेरिका, दक्षिण अमेरिका, प्रशांत अटलांटिक के अधिकांश हिस्सों में दिखाई देगा।
और
सौ साल बाद दोबारा से होली पर चंद्र ग्रहण लगने से अगर इससे जुड़े कुछ उपाय किए जाए तो जीवन में सुख समृद्धि और भाग्य में वृद्धि होता है।
करे
चंद्रदेव की पूजा होली पर चंद्र ग्रहण का साया रहेगा, लेकिन इसे भारत में नहीं देखा जा सकेगा।
नहीं
ऐसे में इस ग्रहण का सूतक काल मान्य नहीं होगा। ऐसे में इस दिन आप चंद्रदेव को प्रसन्न करने के लिए उनके मंत्रों का जाप कर सकते हैं। इस दिन ओम शो सोमाय नमः के मंत्रों का जाप करते हुए चंद्रदेव की पूजा करें और उन्हें दूध अर्पित करें। इस उपाय से जीवन में सुख सुविधा और भौतिक सुखों में वृद्धि होगी।
जीवन दान
दान का महत्व धार्मिक मान्यताओं के अनुसार चंद्र ग्रहण के दौरान चंद्रदेव से जुड़ी हुई चीजों का दान करना शुभ होता है। आप चंद्र ग्रहण पर दूध, चावल और सफेद वस्तुओं का दान और जीवन में सुख शांति का कामना कर सकते हैं। होलिका दहन के उपाय।
होलिका
होलिका दहन पर कुछ उपाय बहुत ही कारगर माने जाते हैं। कार्यों में बाधाओं से मुक्ति, नकारात्मक ऊर्जा को दूर करने वाली और नौकरी में आ रही बाधा को दूर करने के लिए होलिका दहन पर अपने सिर से 21 बार नारियल को उतारकर उसे होलिका की आग में डाल दे। इसके साथ होलिका के स्थान पर जल, पान, फूल, नारियल और सुपारी भेंट करें।
धन
धन में वृद्धि के लिए करें इन मंत्रों का जाप। जीवन में धन की कमी को दूर करने के लिए होली की रात ओम नमो धन दाय और स्वाहा मंत्र का जाप करें। इससे कर्ज से निजात मिलेगी और धन में वृद्धि होगी। शिव जी की पूजा। इस बार सोमवार को होली और चंद्र ग्रहण का योग बन रहा है। ऐसे में सोमवार को शिव जी की उपासना करें, सभी मनोकामनाएं पूरी होगी।
पर
इस दिन शिव मंदिर जाकर शिवलिंग पर जल जरूर अर्पित करें।